Hello friends, welcome to my YouTube channel Ink Exam. आइए देखते हैं संपूर्ण टोक्यो पैरालंपिक पदक तालिका और पदक विजेताओं से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2020-21 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, उन्नीस पदक। टोक्यो पैरालंपिक में भारत ने कुल टोटल जो है उन्नीस पदक जीते हैं, तो ऑप्शन नंबर टू सही होगा, उन्नीस। भारत ने टोक्यो पैरालंपिक में कुल टोटल उन्नीस पदक जीते हैं, जिसमें से पाँच स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल, आठ रजत पदक सिल्वर मेडल और छः कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल, टोटल मिला के ये उन्नीस पदक भारत ने जीता है। और पदक तालिका में भारत का स्थान कितना है? तो वो है चौबीसवां स्थान है। medal tally में भारत का स्थान चौबीसवां है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोक्यो पैरालंपिक 2020-21 में भारत ने कुल कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही होगा, पाँच गोल्ड मेडल जीता है भारत ने टोक्यो पैरालंपिक 2021 में, तो ऑप्शन नंबर टू सही होगा, पाँच। शूटिंग में avani lekhra ने पहला गोल्ड मेडल जीता था टोक्यो पैरालंपिक में। उसके बाद सुमित अंतिल ने जीता था भाला फेंक में, जेवलिन थ्रो में। उसके बाद मनीष नरवाल ने शूटिंग में जीता है निशानेबाजी में। फिर उसके बाद प्रमोद भगत ने जीता था बैडमिंटन में, प्रमोद भगत ने गोल्ड मेडल जीता है बैडमिंटन में। और उसके बाद कृष्णा नागर ने, इन्होंने भी बैडमिंटन में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। तो इन पांच लोगों ने टोक्यो पैरालंपिक में गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है, इन पांच लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2021 में किस देश ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, चीन। चीन ने टोक्यो पैरालंपिक में सबसे ज़्यादा पदक जीतने वाला देश है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, चीन। टोक्यो पैरालंपिक में पदक तालिका medal tally में शीर्ष देश चीन है। इसने छियानवे स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल जीता है और साठ रजत पदक सिल्वर मेडल, इक्यावन कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल, टोटल 207 पदक चीन ने अपने नाम किया है, 207। तो टोटल चीन ने 207 मेडल जीता है। उसके बाद ग्रेट ब्रिटेन है। ग्रेट ब्रिटेन इकतालीस स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल, अड़तीस रजत पदक सिल्वर मेडल और 45 कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल, टोटल मिला के 124 पदक टोटल ग्रेट ब्रिटेन ने जीता है और ये दूसरे स्थान पे रहा है, फर्स्ट पे चीन रहा है।
थर्ड नंबर पे अमेरिका है। अमेरिका ने सैंतीस स्वर्ण पदक, छत्तीस रजत पदक सिल्वर मेडल और इकतीस कांस्य पदक, इकतीस ब्रॉन्ज मेडल, टोटल 104 पदक जीता है अमेरिका ने। नेक्स्ट है आरपीसी, रशियन पैरालंपिक कमेटी, रूसी पैरालंपिक समिति ने ये चौथे स्थान पर रहा है और ये छत्तीस स्वर्ण पदक, तैंतीस रजत पदक सिल्वर मेडल और उनचास कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल जीता है। टोटल आरपीसी ने रूसी रूसी पैरालंपिक समिति ने टोटल 118 पदक जीता है और पदक तालिका में ये जो है चौथे स्थान पर रहा है। फर्स्ट पे चीन रहा है और आरपीसी जो है चौथे स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, tokyo Paralympic 2021 में कृष्णा नागर ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, स्वर्ण पदक, गोल्ड मेडल। कृष्णा नागर ने टोक्यो पैरालंपिक में जीता है स्वर्ण पदक, गोल्ड मेडल, तो ऑप्शन नंबर टू सही होगा। भारतीय खिलाड़ी कृष्णा नागर ने टोक्यो पैरालंपिक में बैडमिंटन के पुरुष सिंगल्स एस एच सिक्स फाइनल में हांगकांग के चू मान काई को इक्कीस सत्रह, सोलह इक्कीस, इक्कीस सत्रह से हराकर गोल्ड मेडल अपने नाम किया है कृष्णा नागर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय खिलाड़ी कृष्णा नागर का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, बैडमिंटन खेल से इनका संबंध है कृष्णा नागर का, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा। कृष्णा नागर का जन्म 12 जनवरी 1999 को जयपुर राजस्थान में हुआ था और ये एक पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, tokyo Paralympic 2021 में प्रमोद भगत ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, स्वर्ण पदक, गोल्ड मेडल। टोक्यो पैरालंपिक में प्रमोद भगत ने स्वर्ण पदक, गोल्ड मेडल अपने नाम किया है, तो ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, स्वर्ण पदक। भारतीय खिलाड़ी प्रमोद भगत ने टोक्यो पैरालंपिक में बैडमिंटन के पुरुष सिंगल्स के एस एल थ्री स्पर्धा के फाइनल में ग्रेट ब्रिटेन के डेनियल बेथेल को इक्कीस चौदह और इक्कीस सत्रह से हराकर स्वर्ण पदक अपने नाम कर लिया है। इसी के साथ प्रमोद भगत स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी बन गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रमोद भगत का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, बैडमिंटन से। प्रमोद भगत का संबंध है बैडमिंटन से, पैरा बैडमिंटन है, ये खिलाड़ी हैं, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा। उनतालीस वर्षीय प्रमोद भगत का जन्म 4 जून 1988 को हुआ था। इनका मूल निवास ओडिशा के बरगढ़ जिले में है। पाँच वर्ष की आयु में ये पोलियो से ग्रस्त हो गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, tokyo Paralympic 2021 में सुहास यतिराज ने कौन सा पदक जीता है? सुहास एलवाई ने। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, रजत पदक, सिल्वर मेडल इन्होंने जीता है। टोक्यो पैरालंपिक में सुहास यतिराज ने रजत पदक सिल्वर मेडल जीता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर के नोएडा के डीएम जिलाधिकारी सुहास यतिराज टोक्यो पैरालंपिक में पुरुष सिंगल्स बैडमिंटन स्पर्धा में एस एल फोर में इन्होंने रजत पदक सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। सुहास यतिराज का जन्म 2 जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को कर्नाटक राज्य में हुआ था। सुहास एलवाई यूपी कैडर के 2007 के बैच के आईएएस अधिकारी हैं आईएएस अधिकारी हैं। सुहास का पूरा नाम सुहास लालीना केरे यतिराज है और ये एक पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, Tokyo Paralympic 2021 2021 में मनोज सरकार ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, कांस्य पदक। तो टोक्यो पैरालंपिक 2021 में मनोज सरकार ने जीता है कांस्य पदक। ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, कांस्य पदक। भारतीय खिलाड़ी मनोज सरकार ने टोक्यो पैरालंपिक में बैडमिंटन पुरुष एकल स्पर्धा में जापान के डाइसुके फुजिहारा को 22-20, 21-13 से हराकर कांस्य पदक अपने नाम कर लिया है। मनोज सरकार का जन्म 13 जनवरी 1990 में रुद्रपुर उत्तराखंड में हुआ था और इनका संबंध पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2021 में मनीष नरवाल ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, स्वर्ण पदक, गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है टोक्यो पैरालंपिक 2021 में मनीष नरवाल ने। तो स्वर्ण पदक इन्होंने अपने नाम किया है मनीष नरवाल ने। मनीष नरवाल ने टोक्यो पैरालंपिक में शूटिंग की P four mixed 50 metre pistol S H one स्पर्धा में मनीष नरवाल ने 218.2 स्कोर के साथ स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनीष नरवाल का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, शूटिंग से, निशानेबाजी से है। तो ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा। उनतालीस वर्षीय मनीष नरवाल का जन्म 17 अक्टूबर 2001 को हरियाणा राज्य में हुआ था। मनीष नरवाल मूल रूप से सोनीपत के हैं और मनीष नरवाल का संबंध शूटिंग खेल से है। मनीष नरवाल ने वर्ष 2016 में पैरा एशियन गेम में गोल्ड भी जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, tokyo Paralympic 2020-21 में सिंहराज अधाना ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, रजत पदक, सिल्वर मेडल इन्होंने जीता है टोक्यो पैरालंपिक 2021 में सिंहराज अधाना ने। ऑप्शन नंबर टू सही होगा। सिंहराज अधाना ने टोक्यो पैरालंपिक में शूटिंग की मिक्स्ड 50 मीटर पिस्टल SH1 स्पर्धा में सिंहराज अधाना ने 216.7 स्कोर के साथ रजत पदक, सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। और इससे पहले सिंहराज अधाना ने टोक्यो पैरालंपिक में 10 मीटर एयर पिस्टल शूटिंग स्पर्धा में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल, कांस्य पदक अपने नाम किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2021 में सुमित अंतिल ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, स्वर्ण पदक, गोल्ड मेडल इन्होंने अपने नाम किया है सुमित अंतिल ने। तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है सुमित अंतिल ने। सुमित अंतिल ने टोक्यो पैरालंपिक में पुरुषों की एफ सिक्सटी फोर वर्ग के फाइनल मुकाबले में अड़सठ पॉइंट पचपन मीटर दूर भाला फेंककर गोल्ड मेडल इन्होंने अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमित अंतिल का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, भाला फेंक से है, जेविलिन, जेविलिन थ्रो से है इनका संबंध, भाला फेंक से है सुमित अंतिल का। तो ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा। सुमित अंतिल का जन्म 6 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे को हरियाणा के सोनीपत के खेवड़ा गांव में हुआ था। सुमित अंतिल का 2015 में एक्सीडेंट हुआ, जिसके कारण उन्होंने अपना एक पैर गंवाया था। और सुमित अंतिल का संबंध भाला फेंक जेविलिन थ्रो से है, ये जेविलिन थ्रो के खिलाड़ी हैं सुमित अंतिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2021 में मरियप्पन थंगावेलू ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, रजत पदक। टोक्यो पैरालंपिक 2020-21 में मरियप्पन थंगावेलू ने रजत पदक जीता है, सिल्वर मेडल जीता है। तो ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। एथलीट मरियप्पन थंगावेलू ने टोक्यो पैरालंपिक में पुरुषों की हाई जंप ऊंची कूद टी सिक्सटी थ्री स्पर्धा में वन पॉइंट एट सिक्स मीटर प्रयास के साथ इन्होंने रजत पदक सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय एथलीट मरियप्पन थंगावेलू का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, हाई जंप ऊंची कूद से इनका संबंध है मरियप्पन थंगावेलू का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरियप्पन थंगावेलू का जन्म 28 जून उन्नीस सौ पंचानवे को तमिलनाडु के सलेम जिले में हुआ था। पाँच वर्ष की आयु में मरियप्पन थंगावेलू एक हादसे का शिकार हो गए थे, जिसके कारण उनको एक टांग गंवानी पड़ी। मरियप्पन थंगावेलू का संबंध हाई जंप ऊंची कूद खेल से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, tokyo Paralympic 2021 में शरद कुमार ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, कांस्य पदक। ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता है टोक्यो पैरालंपिक में शरद कुमार ने, ब्रॉन्ज मेडल कांस्य पदक। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा। एथलीट शरद कुमार ने पुरुषों की हाई जंप टी सिक्सटी थ्री स्पर्धा में one point eight three metre jump के प्रयास के साथ अपने नाम कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल कर लिया है। Next question, athlete Sharad Kumar का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, हाई जंप, ऊंची कूद से इनका संबंध है शरद कुमार का। भारतीय एथलीट शरद कुमार का जन्म बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में एक मार्च उन्नीस सौ बानवे को हुआ था। शरद कुमार को दो वर्ष की आयु में पैर में पैरालाइज हो गया था और इनका संबंध जो है ये हाई जंप ऊंची कूद के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, tokyo Paralympic 2021 में सिंहराज अधाना ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही होगा, कांस्य पदक। सिंहराज अधाना ने टोक्यो पैरालंपिक में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल कांस्य पदक जीता है, तो ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। सिंहराज अधाना ने पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा के फाइनल में 216.8 अंकों के साथ इन्होंने कांस्य पदक जीता है। तो ये इन्होंने टोक्यो पैरालंपिक में दो पदक जीता है, एक रजत और एक कांस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंहराज अधाना का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, शूटिंग में, निशानेबाजी से इनका संबंध है, शूटिंग से। उनतालीस वर्षीय सिंहराज अधाना हरियाणा के फरीदाबाद के रहने वाले और इनका संबंध जो है ये शूटिंग गेम निशानेबाजी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Tokyo Paralympic 2021 में प्रवीण कुमार ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, रजत पदक, सिल्वर मेडल इन्होंने अपने नाम किया है टोक्यो पैरालंपिक में। अब तक के इतिहास में सबसे ज़्यादा पदक इस बार जीते गए हैं टोक्यो पैरालंपिक में भारत में। तो प्रवीण कुमार ने कौन सा पदक जीता है? तो रजत पदक जीता है। Next question, athlete Praveen Kumar ने पुरुषों की T sixty four high jump ऊंची कूद स्पर्धा में टू पॉइंट सेवन मीटर की छलांग के साथ इन्होंने रजत पदक सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय एथलीट प्रवीण कुमार का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, हाई जंप ऊंची कूद से इनका संबंध है एथलीट प्रवीण कुमार का, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा। एथलीट प्रवीण कुमार ग्रेटर नोएडा के जेवर के छोटे गांव गोविंदगढ़ के रहने वाले हैं और प्रवीण कुमार का संबंध ऊंची कूद हाई जंप खेल से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, tokyo Paralympic 2021 में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, avani lekhra. ये जो है टोक्यो पैरालंपिक में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है avani lekhra. Avani lekhra ने 50 मीटर राइफल के थ्री पोजीशन एस एच वन स्पर्धा में 445.9 स्कोर के साथ कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है। इसी के साथ avani lekhra पैरालंपिक खेलों में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। इन्होंने 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में भी स्वर्ण पदक इन्होंने जीता था, गोल्ड मेडल जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, Tokyo Paralympic 2021 में हरविंदर सिंह ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, कांस्य पदक, ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता है हरविंदर सिंह ने टोक्यो पैरालंपिक में ब्रॉन्ज मेडल। हरविंदर सिंह ने टोक्यो पैरालंपिक की तीरंदाजी स्पर्धा में भारत को पहला पदक दिलाया। इन्होंने कोरिया की किम मिन सू को छः पाँच से हराकर कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया। हरविंदर सिंह वर्ष 2018 पैरा एशियाई खेलों में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरविंदर सिंह का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही होगा, तीरंदाजी से है इनका संबंध हरविंदर सिंह का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, tokyo Paralympic 2021 में भारत की avani lekhra ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, स्वर्ण पदक, गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है avani lekhra ने। पैरालंपिक के इतिहास में भारत का शूटिंग में यह पहला गोल्ड मेडल था जो avani lekhra ने जीता था और 19 वर्षीय avani lekhra ने महिलाओं की 10 metre air rifle class S H one में पहला स्थान इन्होंने हासिल किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, avani lekhra का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, शूटिंग से है, निशानीबाजी से है इनका संबंध avani lekhra का। नेक्स्ट क्वेश्चन, avani lekhra का जन्म कब हुआ था? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, 8 नवंबर 2001 को avani lekhra का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, avani lekhra का जन्म 8 नवंबर 2001 को राजस्थान के जयपुर में हुआ था। avani lekhra के पिता का नाम प्रवीण लेखरा और मां का नाम श्वेता लेखरा था। 11 साल की उम्र में avani lekhra का कार एक्सीडेंट हुआ था, जिसके कारण वे हमेशा हमेशा के लिए व्हील चेयर पर ये आ गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, Tokyo Paralympic 2021 में योगेश कथूरिया योगेश कथूरिया ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, रजत पदक, सिल्वर मेडल इन्होंने जीता है योगेश कथूरिया ने।
पुरुषों की F fifty six discus throw चक्का फेंक स्पर्धा में भारत की ओर से योगेश कथूरिया ने रजत पदक सिल्वर मेडल जीता है। इन्होंने चौवालीस पॉइंट अड़तीस मीटर का थ्रो किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योगेश कथूरिया का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, डिस्कस थ्रो चक्का फेंक से इनका संबंध है, डिस्कस थ्रो से। योगेश कथूरिया हरियाणा के बहादुरगढ़ के रहने वाले हैं और इनका संबंध डिस्कस थ्रो, ये एक डिस्कस थ्रोअर चक्का फे, फेंक के जो है ये खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, tokyo Paralympic 2021 में देवेंद्र झाझरिया ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, रजत पदक सिल्वर मेडल इन्होंने जीता है देवेंद्र झाझरिया ने टोक्यो पैरालंपिक 2021 में। तो ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, रजत पदक सिल्वर मेडल। देवेंद्र झाझरिया ने भाला फेंक स्पर्धा जेवलिन थ्रो में चौंसठ पॉइंट पैंतीस मीटर का भाला फेंक कर रजत पदक जीता है। देवेंद्र झाझरिया राजस्थान के चूरू जिले के हैं और इन्होंने 2016 में रियो पैरालंपिक में गोल्ड मेडल जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवेंद्र झाझरिया का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा, भाला फेंक से इनका संबंध है, जेवलिन थ्रो से इनका संबंध है देवेंद्र झाझरिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, tokyo Paralympic 2021 में सुंदर सिंह गुर्जर ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता है टोक्यो पैरालंपिक में सुंदर सिंह गुर्जर ने, कांस्य पदक bronze medal, option number two सही होगा। सुंदर सिंह गुर्जर ने टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भाला 2021 में भाला फेंक स्पर्धा में कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल जीता है और इन्होंने चौंसठ पॉइंट जीरो वन मीटर दूर भाला फेंका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुंदर सिंह गुर्जर का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, भाला फेंक जेवलिन थ्रो से इनका संबंध है सुंदर सिंह गुर्जर का। सुंदर सिंह गुर्जर का जन्म 1 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को करौली राजस्थान में हुआ था और इनका संबंध भाला फेंक स्पर्धा से, भाला फेंक खिलाड़ी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Tokyo Paralympic 2021 में भवानी बेन पटेल ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, रजत पदक सिल्वर मेडल जीता है इन्होंने भवानीना भाविना बेन पटेल। इन्होंने टोक्यो पैरालंपिक में रजत पदक जीता है भाविना बेन पटेल ने। भारतीय पैडलर भावे भाविना बेन पटेल ने टोक्यो पैरालंपिक खेलों में महिला एकल मुकाबले में इन्होंने रजत पदक सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाविना बेन पटेल का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, टेबल टेनिस से इनका संबंध है भाविना बेन पटेल का। भाविना बेन पटेल का जन्म 6 नवंबर 1986 को गुजरात के मेहसाणा जिले में हुआ था और ये जन्म से ही पोलियोग्रस्त हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, tokyo Paralympic 2021 में निषाद कुमार ने कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, रजत पदक, सिल्वर मेडल इन्होंने जीता है निषाद कुमार ने, रजत पदक, सिल्वर मेडल। tokyo Paralympic में भारत की ओर से निषाद कुमार ने पुरुषों की हाई जंप ऊंची कूद टी फोर्टी सेवन स्पर्धा में two point zero six metre प्रयास के साथ इन्होंने सिल्वर मेडल रजत पदक जीता है निषाद कुमार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, निषाद कुमार का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, हाई जंप ऊंची कूद से इनका संबंध है निषाद कुमार का। निषाद कुमार हिमाचल प्रदेश के छोटे से गांव बदायूं के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो पैरालंपिक 2021 का आयोजन किस देश में हो रहा है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, जापान टोक्यो में इसका आयोजन हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोक्यो पैरालंपिक 2021 का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, सोलहवां सोलहवां संस्करण ये आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोक्यो पैरालंपिक 2021 का आयोजन कब से कब तक होगा? तो ये 24 अगस्त से 5 सितंबर तक इसका आयोजन हो, हो गया है, समाप्त हो चुका है। तो 24 अगस्त से 5 सितंबर तक इसका आयोजन हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोक्यो पैरालंपिक 2021 में उद्घाटन समारोह में भारत के नए ध्वजवाहक कौन होंगे? तो ये हो गए टेकचंद। पहले जो है मरियप्पन थंगावेलू ये थे भारत के ध्वजवाहक, लेकिन ये कोविड नाइन्टीन के संपर्क में आने के कारण अब जो है नए जो भारत के उद्घाटन समारोह में नए ध्वजवाहक थे वो टेकचंद थे। और अगर बात करें समापन समारोह में टोक्यो पैरालंपिक में भारत की ध्वजवाहक कौन है? तो वो है avani lekhra. avani lekhra ये जो है भारत भारत के टोक्यो पैरालंपिक में भारत की तरफ से ये समापन समारोह में ध्वजवाहक हैं avani lekhra, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोक्यो पैरालंपिक 2021 का शुभंकर क्या है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, सोमाइटी। सोमाइटी इसका शुभंकर है टोक्यो पैरालंपिक का। और टोक्यो ओलंपिक का शुभंकर क्या था? तो वो था Mirai Toa. Next question, Tokyo Paralympic 2021 में कितने भारतीयों ने भारतीय खिलाड़ी शामिल हुए थे? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही होगा, चौवन। ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, चौवन खिलाड़ी शामिल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोक्यो पैरालंपिक 2021 में कुल कितने देश शामिल हुए थे? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, एक सौ तिरसठ देश टोक्यो पैरालंपिक में शामिल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला पैरालंपिक खेल का आयोजन कब किया गया था? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, वर्ष 1960 में रोम इटली में पहला पैरालंपिक खेलों का आयोजन किया गया था, रोम इटली में वर्ष 1960 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला पैरालंपिक खेल का आयोजन 2024 में कहाँ होगा? तो ये होगा पेरिस फ्रांस में अगला पैरालंपिक खेल। और अगला जो है टोक्यो ओलंपिक भी पेरिस फ्रांस में आयोजन होगा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, पेरिस फ्रांस। और पैरालंपिक खेलों का आज से समापन हो गया है 5 सितंबर से। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करिए। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में। Thank you.